के साथ आदरणीय AMMITSHAH जी का।
नमस्कार साथियों, मैं आपके साथ कट्टर राष्ट्रवादी NIDHI RATAN आज उन गंभीर मुद्दों पे बात करेंगे जिस पर पोस्टर पार्टी बात नहीं करती। अब आप खुद ही समझ गए होंगे कि मैं पोस्टर पार्टी किसे कह रही हूं। सबसे पहले आप ये वीडियो देखिए।
के साथ आदरणीय AMMITSHAH जी का।
तो देखा आपने वीडियो, हमारे वीडियो में जो दिखाई दे रहे हैं वो इस देश के माननीय गृह मंत्री AMMITSHAH जी हैं। अब तक तो लगता था कि सिर्फ फोटो क्लिक कराने में या सेल्फी पोज देने में हमारे प्रधानमंत्री ही आगे हैं, लेकिन यहाँ तो कंपटीशन चल रहा है, कौन बढ़िया सेल्फी देता है, कौन बढ़िया पोज देता है। हमारे गृह मंत्री को देखिए कि किस तरीके से उनके साइड में जो लोग हैं वो अगर अपना हाथ हिला रहे हैं तो उनको मना किया जा रहा है और पीछे रहने के लिए इशारा किया जा रहा है। सोचिए, हमारे देश की जो पार्टी है, राजनीतिक पार्टी जो केंद्र सरकार में है अभी भारतीय जनता पार्टी, वो दावा करती है कि वो राष्ट्रीय कट्टर राष्ट्रवादी पार्टी है, वो इस देश के हित में काम कर रही है, लेकिन वो कहीं ना कहीं भूल जाती है कि राष्ट्रीय चिन्हों का ही अपमान कर देती है। इंदौर से ऐसी ही घटना हमारे सामने आ रही है जो मेन स्ट्रीम मीडिया आपको नहीं दिखाएगी, जिसको आप गोदी मीडिया कहते हैं, क्योंकि उनको हिंदू मुसलमान दिखाना है, उनको modi जी ने कितने लाख का सूट पहना उनको वो दिखाना है, modi जी की जो करतूतें हैं उसको छुपाने पर उनको पर्दा डालना है। इंदौर से जो वीडियो आया है सबसे पहले आप वो देखिए।
कौन सा कलर हो रहा है ये?
तो देखा आपने, modi के दौरे से पहले इंदौर में तिरंगे का अपमान क्यों किया जा रहा है? क्या अंधभक्त हो या modi भक्त हो या नफरती चिंटू हो, क्या तिरंगे का अपमान देखकर आपकी भावना आहत नहीं हो रही है? भारतीय जनता पार्टी के नेता, अभिनेता, ये प्रवक्ता ये दावा करते हैं कि हम राष्ट्रीय चिन्हों का अपमान नहीं सहेंगे, तिरंगे का अपमान नहीं सहेंगे, इस देश में जो भारत माता है उसका अपमान नहीं सहेंगे। लेकिन भारतीय जनता पार्टी के लोग माननीय प्रधानमंत्री के इंदौर दौरे से पहले जमीन पर तिरंगा लगवा रहे हैं, तिरंगे का पेंट करवा रहे हैं। सोचिए हमारे देश की तिरंगे की क्या हालत कर दी है राष्ट्रवादी पार्टी ने। वो राष्ट्र की जो बात कर रही है और खुद ही उस पर अमल करना भूल जाती है। आरएसएस ने तिरंगे का अपमान किया, भारतीय जनता पार्टी भी आरएसएस के नक्शे कदम पर चल रही है। सोचिए जमीन पर तिरंगे का अपमान, क्या वाकई में modi सरकार राष्ट्रवादी पार्टी है? क्या वाकई में हमारे गृह मंत्री जी, प्रधानमंत्री जी को देश के हालातों की चिंता है? आए दिन ऐसी खबरें हमारे सामने आती हैं कि हमारे बॉर्डर पे चाइना कब्जा कर लिया, पाकिस्तान में भुखमरी की वजह से लोग तिल तिल कर मरने को मजबूर हैं, लेकिन एक्चुअल हमारे भारत में क्या चल रहा है इस पर कोई बहस करेगा, इस पर कोई डिबेट करेगा कि देश की हालत क्या हो गई है?
देश में महंगाई अपनी चरम सीमा पर है, बेरोजगारी का स्तर बढ़ता जा रहा है, युवा बेरोजगारी से अपनी जान दे रहे हैं, महिलाएं सुरक्षित नहीं है। देश की राजधानी में बच्ची के साथ बलात्कार हो जाता है, अपराध हो जाता है, तमाम ऐसी घटनाएं हमारे सामने आती हैं और सरकार खामोश रहती है। तमाम राजनीतिक पार्टियां महिलाओं के साथ जो दुष्कर्म किया जाता है उसको सिर्फ वो राजनीतिक मुद्दा बनाती हैं, लेकिन असल मुद्दों पे कब बात होगी? एजुकेशन सिस्टम पे कब बात होगी? एजुकेशन सिस्टम पे बात करने का तो ऐसा लगता है कि जैसे जमाना हो गया, ये काल्पनिक बातें हों हमारे लिए। शिक्षा पे तो कोई सरकार बात ही नहीं करना चाहती है। सबको अपनी राजनीतिक रोटियां सेकनी है, सबको सेल्फी देना है, सबको होर्डिंग बैनर का चेहरा बनना होता है। सोचिए, भारतीय जनता पार्टी अपने आप को राष्ट्रवादी, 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 राष्ट्रवादी का दिन रात गाना गाने वाली तिरंगे का अपमान कर रही है। ऐसे राष्ट्रवादी पार्टी होती है या ऐसे राष्ट्रवादी पार्टी के जो प्रवक्ता भड़क कर भड़काऊ भाषण देते हैं कि अपनी छुरियां और चाकू तेज कर लीजिए, क्या उनका खून अब नहीं खौलेगा कि देश के तिरंगे का अपमान हो रहा है? इस देश में आप किसी भी तरीके से टिप्पणी करते हैं तो लोगों की भावना आहत हो जाती है। पिछले आठ सालों में महंगाई पे, बेरोजगारी पे, भ्रष्टाचार पे बात नहीं कर सकते हैं आप, क्योंकि लोगों की भावनाएं आहत हो जाएंगी। इसमें modi जी की गलती नहीं है, जो उनके फॉलोवर हैं, अंधभक्त, नफरती चिंटू, वो दावा करते हैं। और मेरा सवाल उन्हीं से खासकर है कि आपकी भावनाएं ऐसे मुद्दों पर क्यों आहत नहीं होती जहां पर modi जी के स्वागत के लिए इस देश के तिरंगे को जमीन पर बनाया जाता है, अपमान किया जाता है। सोचिए, ये सरकार जो है संविधान का अपमान करेगी, तिरंगे का अपमान करेगी और हमारे माननीय प्रधानमंत्री जी राष्ट्रीय चिन्हों का अपमान करेंगे। अशोक स्तंभ का किस तरीके से उन्होंने छेड़खानी की है, ये सवाल उनसे क्यों नहीं होता? सत्ता में बैठे लोग आखिर इस देश के हितैषी क्यों बन जाते हैं? उनसे सवाल क्यों नहीं करते हैं ये लोग जो भारतीय जनता पार्टी के लोग अपनी भावनाएं आहत कर लेते हैं? उन गंभीर मुद्दों पे कब बात होगी जो देश के विकास में रोड़ा बनकर बैठे हैं? सोचिए, पठान मूवी को लेके कंट्रोवर्सी करेंगे, writer Hindu, director Hindu, designer Hindu, विरोध होगा शाहरुख खान का, क्योंकि मुस्लिम एंगल भी तो देना जरूरी है। इस देश में बिना हिंदू मुसलमान करे, बिना दलित कार्ड खेले हुए राजनीति थोड़ी ना होती है। दलित भाइयों को मारा जाता है आए दिन, ये सरकार कोई गंभीर संज्ञान नहीं लेती है।
सोचिए, बातों बातों में आपको लॉलीपॉप पकड़ा दिया राष्ट्रवाद का, आपको लॉलीपॉप पकड़ा दिया हिंदू राष्ट्र का, आपको लॉलीपॉप पकड़ा दे रहे हैं कि कट्टर हिंदू राष्ट्रवादी कौन बनेगा, और आपके आरक्षण को खत्म कर दिया, आपके रिजर्वेशन को भी खत्म कर रही है ये सरकार धीरे धीरे। अब आप बजाइए ताली थाली, क्योंकि ये सरकार सिर्फ पोस्टर पार्टी रह गई है। ये राष्ट्रवादी नहीं है, ये ढोंग करने वाली नकली राष्ट्रवादी पार्टी रह गई है। क्योंकि इनके जो गुंडे हैं, नफरती चिंटू जो हैं, वो राष्ट्रवादी की आड़ में महिलाओं से दुष्कर्म करेंगे, युवाओं से मारपीट करेंगे, राष्ट्रीय चिन्हों का अपमान करेंगे, क्योंकि इनको अधिकार है, क्योंकि ये कट्टर राष्ट्रवादी हैं। क्या कट्टर राष्ट्रवादी होकर अगर देश का आप अपमान कर रहे हैं, देश के चिन्हों का अपमान कर रहे हैं, राष्ट्रीय तिरंगे का अपमान कर रहे हैं, इस देश के संविधान का अपमान कर रहे हैं, तो आप बताइए कि भारतीय जनता पार्टी का वो राष्ट्रवादी एंगल सही है जो इस संविधान का अपमान करते हैं, जो इस तिरंगे का अपमान करते हैं? ऐसे मुद्दों पे, ऐसे सेंसिटिव मुद्दों पे लोगों की भावनाएं आहत क्यों नहीं होती हैं? सोचिए, पठान मूवी को लेके, बेशरम रंग उस मूवी का सॉन्ग है, उसमें पंद्रह ड्रेस दीपिका पादुकोण पहनती है, लेकिन भगवा कॉस्ट्यूम पहनने पर लोगों की भावनाएं आहत हो जाती हैं। मतलब किसी के पास करने के लिए कुछ नहीं है। भारत का युवा बेरोजगार बैठा है, उसको सरकार क्या कर रही है, एक धर्म, धर्म का अफीम चटा रही है। धर्म के नाम पर लोगों को मूर्ख बना रखा है और लोगों को लॉलीपॉप पकड़ाकर दंगे करवा रही है, आपस में मिसकम्युनिकेशन गैप के जरिए लोगों के अंदर हिंसा पैदा कर रही है। लेकिन आप अपने मुद्दे से भटक रहे हैं। ये देश की जनता अपने मुद्दों से भटक गई है। इस देश में अगर हम सवाल प्रधानमंत्री जी से करते हैं, इस देश में अगर हम सवाल केंद्र सरकार से करते हैं, इस देश में हम सवाल भारतीय जनता पार्टी से करते हैं, तो नफरती चिंटू हमें गाली देंगे, अंधभक्त हमें मारपीट करेंगे, अंधभक्त हमें अगर हम रिपोर्टिंग के लिए जाएंगे तो मारपीट करेंगे, हमारे कैमरे को छीन लेंगे, माइक आईडी छीन लेंगे। सोचिए, ये हो गई है देश की हालत। पत्रकार सुरक्षित नहीं है, महिलाएं तो छोड़ दीजिए, पत्रकार सुरक्षित नहीं है। वो चुनिंदा टीवी चैनल्स वाले सिर्फ अपना चैनल चला सकते हैं जो सरकार का गुणगान करेंगे, राष्ट्रवाद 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 का रोना रोएंगे। अरे राष्ट्रवाद की आड़ में सरकार इस देश के साथ क्या खिलवाड़ कर रही है, अगर मीडिया वो दिखाएगी तो इस देश की जनता जागरूक होगी। और सरकार भी ये नहीं चाहती, और जो चुनिंदा मेन स्ट्रीम मीडिया में बैठे समाज के जो ठेकेदार बन के बैठे हैं, जो अपने आप को लोकतंत्र के हितैषी मानते हैं, जो लिबरल प्रोग्रेसिव अपने आप को मानते हैं, उन लोगों को, उन लोगों के जरिए इस देश की जनता को गुमराह किया जा रहा है। सोचिए, अस्सी करोड़ लोगों को फ्री राशन दिया जाएगा, अस्सी करोड़ लोगों को फ्री राशन दिया जाएगा, ये खबर नहीं है। अस्सी करोड़ लोग भी आज भी भारत में इस हालत में कि उन्हें राशन पे निर्भर रहना पड़ रहा है। सोचिए, पाँच किलो राशन से अस्सी करोड़ जनता गुजारा करेगी और उन जनता को तो आंकड़ों में रखा भी नहीं गया जो सर्द रातों में सड़कों पर मर जाते हैं सिर्फ इसलिए कि उनके पेट में अनाज नहीं है। रोजगार, शिक्षा, स्वास्थ्य ये तो बहुत दूर की बात है। आप भूखे मरने वाले, देश में भूखमरी की कगार पर आ गया ये देश। भ्रष्टाचार तो छोड़ ही दीजिए, काला धन लेके आने वाले थे जनाब, आप तो गरीबी ले आए। आप तो देश को विश्व गुरु बना रहे थे, आपने तो इस देश को बेरोजगारी की गर्त में धकेल दिया। हमारा युवा जो है वो सुसाइड अटेम्प्ट कर रहा है इसलिए कि उसका कहीं भी सिलेक्शन नहीं हो पा रहा। सिलेक्शन होता भी है तो आपका पेपर आउट हो जाता है, पेपर लीक हो जाते हैं। इस देश की शिक्षा प्रणाली पे तो आप सवाल ही नहीं कर सकते, क्योंकि सारी जगह तो बैठे इन्हीं के लोग हैं। लेकिन नफरती चिंटुओं की भावना आहत हो जाती है, क्योंकि उन्हें करना कुछ नहीं है। उनको दारू का आधा या पौवा पीना होता है, उनको उतना खर्चा पानी मिल जाता है। आप दारू पीजिए, आप मुर्गा खाइए, आपको देश के विकास से क्या मतलब, आपको शिक्षा से क्या मतलब, आपको रोजगार से क्या मतलब। अरे उन युवाओं से पूछिए, अपनी दिन रात एक इसलिए करते हैं कि एक दिन उनकी नौकरी लगेगी और उनके पूरा परिवार की स्थिति बदल जाएगी, उनके पूरे समाज की, पूरे गांव की स्थिति बदल जाएगी। ये धर्म की अफीम जो आप लोगों ने चाट रखी है उसको जरा कम चाटिए, उसका नशा जरा कम करिए और आंखें और दिमाग खोलकर जरा देखिए अपने चारों ओर कि हम अपने आप को धर्म की आड़ में कहाँ धकेल रहे हैं। सरकार आपको लॉलीपॉप पकड़ा रही है, आप उस लॉलीपॉप को पकड़कर और दिन रात राष्ट्रवाद, राष्ट्रवाद, राष्ट्रवाद का गुणगान कर रहे हैं। आखिर ये राष्ट्रवाद है भारतीय जनता पार्टी का, जिसमें आम जनता को हमने मरने के लिए छोड़ दिया था। ज्यादा नहीं, कोरोना की आड़ में आम जनता की क्या हालत हुई थी, अब वो तस्वीरें याद कीजिए। तमाम लोग शहरों से घरों की ओर पलायन कर रहे थे, भुखमरी से लोग सड़कों पर मर रहे थे, लाशों की लंबी कतारें लग रही थी, गंगा में लाशें बह रही थी। वादा तो किया था इस सरकार ने गंगा साफ करेंगे, गंगा में लाशें तैर रही थी। तो एक खोखली सरकार है, सिर्फ वादे करती है और इनके जो मंत्री, प्रधानमंत्री, गृह मंत्री हैं, सिर्फ पोस्टर बॉय बन गए हैं। वो वो सिर्फ सेल्फी देते हैं और आम जनता अगर उनके आसपास दिख भी जाए तो उनको शर्म आती है। गरीबी उनके आसपास नहीं भटक सकती है। दीवारों को रंगा जाता है, शहरों को छुपाया जाता है, तिरंगे से तिरंगा सड़कों पर बनाया जाता है और बंजर जमीन के ऊपर हरा पेंट किया जाता है, शहर को हरा भरा दिखाया जाता है, चमकाया जाता है।
ये पार्टी पोस्टर पार्टी है। पोस्टर होर्डिंग और बैनरों में ही इनका विकास दिखता है। जमीनी स्तर पर ये खोखली पार्टी है। जमीनी स्तर पर सिर्फ ये जुमले की पार्टी है। जमीनी स्तर पर ये सिर्फ नकली और खोखली राष्ट्रवादी पार्टी है। अरे राष्ट्रवादी पार्टी कहते हो अपने आप को, और कभी गंभीरता से सोचिएगा कि इस देश की जनता को आपने कितना गुमराह किया। और देश की जनता को भी सोचना चाहिए कि जो आप अपने भाई बहनों से दुश्मनी पाले हुए हो, अपने पड़ोसियों से दुश्मनी पाले हुए हो कि हम कट्टर हिंदू, हम तुमसे बड़े हिंदू, हम सच्चे राष्ट्रवादी हिंदू, तो हिंदू कार्ड को जरा साइड में रखिए। आपके बच्चे के लिए और आपके लिए रोटी ज़रूरी है, रोजगार ज़रूरी है, शिक्षा ज़रूरी है। इन गंभीर मुद्दों पे ज़रा सोचिएगा कि राष्ट्रवादी का लॉलीपॉप पकड़ाकर अगर आपका विकास होता है तो आप दिन रात किया, आप 48 घंटे तक गाते रहिए मैं कट्टर राष्ट्रवादी, मैं कट्टर राष्ट्रवादी। कट्टर राष्ट्रवादी होने से अगर आपके पेट में अनाज पहुंच जाता है, आपके बच्चे को कॉलेज यूनिवर्सिटी मिल जाता है, आपके बच्चे को बिना किसी भेदभाव के एक असिस्टेंट प्रोफेसर की जॉब भी मिल जाती है, तो आप दिन रात किया, आप राष्ट्रवादी बनिए, आप कट्टर राष्ट्रवादी का नाम जपते रहिए, क्योंकि जो चीज़ आपको रोजी रोटी और रोजगार दे आपके लिए वही ज़्यादा ज़रूरी है। आप मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं कि आपके लिए क्या ज़रूरी है, कट्टर राष्ट्रवादी होना या वाकई में एक अच्छा नागरिक होना जो सरकार से सवाल करे, जो सरकार से अपने अधिकारों की बात करे। कमेंट बॉक्स में मुझे ज़रूर बताइएगा। शुक्रिया।
National Dastak की आपसे गुजारिश है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो National Dastak को SUBSCRIBE करने के लिए रेड कलर के SUBSCRIBE बटन को दबाएं, फिर बेल आइकन की घंटी दबाएं। National Dastak को बचाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हर खबर को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें।